देखे दोस्तों अभी अभी मेरे भाई की पोटराइडी को सस्पेंड कर दिया गया उस दिन मैं ही वो गाड़ी का भाड़ा मार रहा था तो मुझे पता है हुआ क्या था दोस्तों कि मैंने एक ड्रॉप उठाया था जैसे कि मैं आपको स्कीन शॉट यहाँ पर बता देता हू मैंने एक ड्रॉप उठाया था तो उस ड्रॉप एक मैडम ने थे तो मुझे वहाँ से डी मार्ट से तरकारी भाजी लेकर जाना था जूबली हिल्स जो के लोकेशन भी रॉंग था और मैंने थोड़ी सी किट-किटी की के मन नहीं जाओंगा लेकिन मैं गया उसी पैसे में म मेरे खिलाफ कंपेंड लाए कि मैंने इन से एक्स्टा 100 रुपी चार दस लिया जो के यह जूट है तो फिर आज मेरी एड़ी सस्पेंड भी तो मैं कस्टमर केरेको कॉल करता हूँ वो लग बोलते हैं कि सर आपकी एड़ी सस्पेंड कर दी गई अब आपकी आइड़ी नही खोले खी। तो मैं बोलता हूं suspend क्यों किये तो उसका कारण बताते हैं कि customer ने मेरे को 100 उर्पे दिए। दोस्टो मैंने यह भी कहा का कि अगर customer मेरे को 100 उर्पे एक्षा दे तो screenshot भेजने के लिए बोले है कोई proof है तो भेजने के लिए बोले, तो उन्होंने का, नए सर, customer ने हमें कहा है, कि उन्होंने आपको cash दिया, तो दोस्तों, वोग cash देने पर भी इनको यकीन है, जबकि हम पर कुछ यकीन नहीं है, तो दोस्तों, हालांके मैंने एक उर्प्या भी नहीं लिया, सची में मैंने एक उर् को suspend कर दिया गया है दोस्तों एक example देता हूँ ये लोग ही बोलते हैं कि order cancel मत करो अगर कुछ भी override overload होता है तो आपकी mutual understanding से आप वो load को लेकर जाओ आपको कुछ नहीं हो अगर हम मान लीजी अगर लेकर भी जाएंगे तो extra charges के लिए ये लोग फिर suspend करेंगे तो मैं आपसे कहन चाता हूँ mutual understanding से भी order को मत लेकर जाएंगे पहले तो मैं आपको ये बोलूँगा कि order में भाड़ा मारो ही मत सबसे घटिया application है इसको boycott करना चाहिए इतना बेकार application है सिर्फ customer को बाब बनाता है उसका बेटा ये बनता है गालिया तो S.E.R.E. मैं दे नहीं सकता ये video प्लोड होगी